मंदिर में बुलाकर नाक रगड़वाने को कहा, मेरे बीवी बच्चे भूखे मर जाएंगे। अब मूवी को ही अपना इतिहास समझ लिया। लोगों की भावना आहत हो जाती है। संविधान को गाली देते हैं, हमारे देश को किस ओर ले जाया जा रहा है। जानवरों से भी ज्यादा बुरा बर्ताव किया जाता है, जिस भारत को हम समृद्ध भारत कहते हैं। नमस्कार, मैं NIDHI RATAN, आप देख रहे हैं नेशनल दस्तक, तस्वीर भारत की। सबसे पहले ये फोटोज देखिए। ये फोटो socialmedia पे बहुत तेजी से वायरल हो रहे हैं। इस फोटो में जो व्यक्ति नजर आ रहा है वो दलित समुदाय का है और इसके पीछे क्या कहानी है, क्या स्टोरी है, हम आपको बताएंगे। The Kashmiri files movie को लेके दलित युवक ने टिप्पणी कर दी और टिप्पणी करना इतना भारी पड़ गया कि मनुवादी और सवर्ण जाति के लोगों ने मंदिर में बुलाकर नाक रगड़वाने को कहा। जब उसने मना किया तो जबरन उसके साथ मारपीट कर कर उसको मंदिर के दरवाजे पर नाक रगड़ने को कहा। हालांकि उसने डर की वजह से नाक रगड़ दी। सोचिए ये हालत है हमारे देश की। हम आरक्षण को गाली देते हैं, हम संविधान को गाली देते हैं, हम उन चीजों को गाली देते हैं जो मानवीय अधिकार से जुड़े हैं। लेकिन क्या ये तस्वीरें लोगों को नहीं दिखाई देती हैं कि ये तस्वीरें उसी भारत की हैं जिस भारत को हम समृद्ध भारत कहते हैं। सोचिए आज भी आजादी के 75 साल बाद भी स्थिति है ऐसी कि इंसान को जानवरों से भी ज्यादा बुरा बर्ताव किया जाता है। सोचिए जाति का इतना अहंकार एक मूवी को लेकर लोगों की भावना आहत हो जाती है। 2 साल के लिए स्कूल कॉलेज क्या बंद हुए, मनुवादियों ने तो अब मूवी को ही अपना इतिहास समझ लिया। ये सोचने का विषय है कि किस तरीके से हमारे देश को किस ओर ले जाया जा रहा है। जहां दलित समुदाय का व्यक्ति अपना मूवी पर प्रतिक्रिया देता है तो उसको जबरन नाक रगड़वाया जाता है। बात सिर्फ यही नहीं रुकती है, दूसरी खबर आ रही है उत्तर प्रदेश के नोएडा से कि आप देख सकते हैं इन तस्वीरों में किस तरीके से बाबा का बुलडोजर चल रहा है गरीब व्यक्तियों पर, किस तरीके से बाबा अपना बुलडोजर चला रहे हैं गरीब लोगों की रोजी रोटी पर। इन तस्वीरों में जो शख्स नजर आ रहे हैं उनका नाम है सतीश गुर्जर। वो पुलिस से गुहार लगा रहे हैं, गिड़गिड़ा रहे हैं, मिन्नतें कर रहे हैं कि साहब छोड़ दीजिए, मेरे ठेली को मत लेके जाइए, उस पर बुलडोजर मत चलाइए, क्योंकि मैं 400 रुपए रोज कमाता हूँ, मेरे बीवी बच्चे भूखे मर जाएंगे। सोचिए गरीब व्यक्ति को इस तरीके से उत्तर प्रदेश की सरकार और उसकी प्रशासन व्यवस्था प्रताड़ित कर रही है, और जबकि ये तो शुरुआत है। अभी 5 साल कैसे बीतेंगे आप खुद ही अंदाजा लगा लीजिए कि जो सरकार से हक अधिकारों की बात करेगा, रोजगार की बात करेगा, मुद्दों की बात करेगा, उस पे बाबा का बुलडोजर किस तरीके से चलेगा। आप सोच ही सकते हैं, इमेजिन कर सकते हैं कि उत्तर प्रदेश का क्या हाल होने वाला है कि अभी सत्ता में भी नहीं आए yogi आदित्यनाथ पूर्ण तरीके से, उन्होंने शपथ भी नहीं ली है और ऐसी तमाम चर्चाएं हमारे सामने आ रही हैं। और प्रशासन व्यवस्था की जो करतूत है, कहीं वो रिश्वत लेते हुए पकड़ी जा रही है, कहीं वो बुलडोजर चलाते हुए पकड़ी जा रही है, और प्रशासन व्यवस्था के सामने लोग किस तरीके से मारपीट करते नजर आ रहे हैं, ये सोचने वाली बात है, ये गंभीर विषय है।
कि देश की क्या स्थिति हो रही है, उत्तर प्रदेश की क्या स्थिति हो रही है, उसी राम राज्य की जिसको सर्वश्रेष्ठ राज्य बनाने का दावा किया जा रहा था। तीसरी बड़ी खबर आ रही है उदयपुर से, स्कूल में एक दलित बच्ची के रोटी छूने पर किस तरीके से उस खाने को फेंक दिया जाता है, किस तरीके से मिड डे मील का खाना एक दलित बच्ची का हार्ट टच हो जाता है और उसको फेंक दिया जाता है। सोचिए आज भी देश में जातिवाद की जो जड़ें हैं कितनी मजबूत हैं। हम आंदोलन कर लें, हम डिबेट शो कर लें, हम रोड शो कर लें, लेकिन आखिर क्या होगा उससे? ना हमारा जितेंद्र मेघवाल वापस आ जाएगा, ना हमारा रोहित वेमुला भाई वापस आ जाएगा, ना पायल, पायल तन्वी वापस आ जाएगी, ना मनीषा वाल्मीकि वापस आ जाएगी। लेकिन तमाम इस तरीके की खबरें आती रहती है, तमाम इस तरीके के इंसिडेंट होते रहते हैं, लेकिन तमाम पॉलिटिशियन जाके फोटो शूट कराते हैं, लेकिन इस विषय को गंभीरता से नहीं लेते हैं। सोचिए बाबा का बुलडोजर गरीबों पर चल रहा है, किस तरीके से जाति के अहंकार में लोग नाक रगड़वा रहे हैं दलित समुदाय के लोगों से। सोचिए एक मूवी आ गई, पूरे देश में भौकाल मच गया। आप देखेंगे मूवी थिएटर से लगातार ऐसी तस्वीरें आ रही हैं कि कट्टरपंथी की जो जड़ें हैं सामने आ रही हैं कि मुस्लिम समुदाय के लोगों को किस तरीके से लोग गाली दे रहे हैं, किस तरीके से उनको ललकार रहे हैं कि सांप्रदायिक दंगे करने के लिए वो मजबूर हो जाए, उनको टारगेट किया जा रहा है सिर्फ एक मूवी के चलते। तो सरकार को इस पे रोक लगानी चाहिए और इस तरीके की मूवी में जो अफवाहें फैलाई जा रही हैं, जो उससे सोसाइटी में इम्पैक्ट पड़ रहा है, समाज में सांप्रदायिक दंगों के होने की जो संभावना नजर आ रही है, इस मूवी को बैन करना चाहिए। इससे सरकार को और भारतीय जनता पार्टी के लोगों को एजेंडा कैसे मिलेगा, हिंदू मुस्लिम कराने का मौका कैसे मिलेगा? तो वो एमसीडी चुनाव जैसे ही नजदीक आएगा, वो दिल्ली चुनाव जीतने के लिए कहीं ना कहीं इस तरीके के मुद्दे को खोजने की कोशिश कर रही है कि दंगे कहीं ना कहीं से शुरू हो। लेकिन जनता को अपने राइट्स के प्रति, अपने अधिकारों के प्रति, अपने रोजगार के प्रति सचेत रहना चाहिए। सरकार की ऐसी जो धार्मिक रणनीतियां हैं उसमें नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ सतीश गुज्जर के ऊपर बुलडोजर नहीं चल रहा है, ये शुरुआत है सिर्फ। ये हर उस गरीब पर चलेगा जिसने वोट दिया है yogi आदित्यनाथ को इस उम्मीद में कि आने वाले पांच साल उसके लिए और उसके बच्चों के लिए एक उज्जवल भविष्य कायम करेंगे। इन सब चीजों पे लेके आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया, आप अपनी राय जरूर दें। धन्यवाद।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।